Movie शुरू होती है और हम जंगल में बसे एक गांव को देखते हैं। यहाँ पर कुछ थोड़े से लोग रहते हैं और ये सभी लोग जंगल में लकड़ियों को काटने का काम करते हैं। लेकिन पिछले कुछ महीनों से काफी ज्यादा यहाँ पर बर्फ गिर रही है, जिससे इनका काम लगभग बंद पड़ चुका है। अब इसी दौरान हम यहाँ पर एक आदमी को देखते हैं जो वो जंगल की तरफ जाता है। जब वो कुछ देर बाद वापस लौटता है तो वो देखता है कि उसके टाउन में सभी लोग मारे जा चुके हैं। उसे यहाँ पर एक अजीब सा जाइंट शख्स दिखाई देता है जो वो अब उसे भी मार देता है। अब सीन शिफ्ट होता है और हम लोग कुछ टाइम के बाद का टाइम देखते हैं। यहाँ पर दो काउंसलर को दिखाया जाता है जिनके नाम हॉक और सैम हैं। ये दोनों गाइडिंग काउंसलर हैं और इनके साथ में कॉलेज जाने वाले 5 स्टूडेंट्स हैं। एक्चुअली इन स्टूडेंट्स ने कॉलेज में एक बहुत बड़ा प्रैंक किया था और इसकी सजा के लिए इन्हें जंगल में रिहैब के लिए भेजा जा रहा है। इनके साथ में ये गाइडिंग काउंसलर भी हैं जो वो इनको टास्क देंगे ताकि वे सभी लोग सुधर सकें। अब ये सभी लोग वैन में बैठकर जंगल की ओर जाने लगते हैं। जंगल के पास में पहुंचने पर यहाँ पर एक ओल्ड शख्स चुपके से काफी अजीब तरह से इन्हें देख रहा था। ये सभी लोग अब यहाँ जंगल में एंट्री करते हैं और अपनी लोकेशन पर पहुंचने पर ये सभी लोग यहाँ एक कैबिन पर रुकते हैं। लेकिन हॉक इन सभी को टेंट देता है और कहता है कि तुम सभी को बाहर ही रुकना है। अब दूसरी ओर हम एक हिरन को देखते हैं। यहाँ पर उसके पीछे से एक भालू उसका शिकार करने के लिए आता है, लेकिन इसी दौरान उस भालू के पीछे एक जाइंट आके उसे मार देता है। अब कुछ ही समय बाद रात हो जाती है और रात के समय ये सभी लोग आग के पास में बैठे थे। इसी दौरान यहाँ पर वही ओल्ड शख्स आता है जिसे हमने दिन के टाइम में देखा था। उसका बिहेवियर काफी मेंटली था। वो इन्हें वार्न करते हुए कहता है कि यहाँ पर काफी खतरा है, लेकिन बाकी लोग उसकी बातों को सीरियसली नहीं लेते। अब अगली सुबह होती है। हॉक सभी को हाइकिंग करने के लिए रेडी करता है। ये सभी अब हाइकिंग के लिए निकल जाते हैं। काफी देर से हाइकिंग करने के बाद में अभी लोग खाने के लिए रुकते हैं। ये जगह जो थी वहाँ पर कोई भी नेटवर्क्स नहीं थे। जैक इन सबसे तंग आकर वो इन सबसे अलग चला जाता है और उसके पीछे मार्टी भी उसे बुलाने के लिए जाता है। अब एक चट्टान पर जाने के बाद में उन्हें यहाँ पर कुछ एनिमल्स के कंकाल दिखाई देते हैं। जैक इन कंकाल में से एक कंकाल के सींग को उठा के अपने पास में रख लेता है। अब जैक इसे लेके अपने कैंप पर वापस आता है और वो यहाँ पर इन सभी को ये दिखाता है। लेकिन तभी इसी दौरान यहाँ पर हॉक आके उसे डांटने लगता है। वो कहता है कि उसे बिना बताए इधर उधर नहीं घूमना चाहिए, ये जंगल काफी खतरनाक है। अब दूसरी साइड में हम टाउन में सीबी के डैड को देखते हैं। उसे पता चल जाता है कि जिस काउंसलर के साथ में उसे अपनी बेटी को भेजा है उस काउंसलर का बिहेवियर ठीक नहीं है। इसके चलते पहले जो लोग उसके साथ में जंगल में गए थे उनमें से एक मारा गया था, जिसके बाद में अब वो अपनी बेटी को वापस लाने के लिए जंगल की ओर निकल जाता है। अब दूसरी ओर हम उसी जायंट को देखते हैं। वो जायंट वही चट्टान पर जाता है जहाँ पर वही स्केलेटन थे।
जायंट उन कंकालों को देख के काफी गुस्सा हो जाता है क्योंकि उनमें से जो मेन चीज थी वो गायब थी। जायंट खूब तेज अब चिल्लाता है, जिसे चिल्लाने की आवाज पूरे जंगल में गूंजती है। इधर ये सभी को ये आवाज सुनाई देती है, लेकिन इनको लगता है कि ये किसी जानवर के रोने की आवाज है। दूसरी ओर हम उसी ओल्ड शख्स को देखते हैं। वो जान जाता है कि यहाँ पर जो जायंट है वो अब गुस्से में है और अब इधर वो जायंट उन सभी को ढूंढने के लिए निकल जाता है। अब कुछ ही समय में वो इन सभी को ढूंढ लेता है। सबसे पहले वो यहाँ एक लड़की को मार देता है और इसके बाद में वो हॉक पर हमला करता है। इसे देख के अब बाकी जो लोग बचे हुए थे वो अपनी जान बचा के यहाँ से भागने लगते हैं। ये सभी लोग उस जायंट से अपने आप को बचाने के लिए इधर उधर भाग रहे हैं। ये सभी लोग जंगल से जल्दी से भागना चाहते थे। वो वापस लौटकर कार के पास आते हैं, लेकिन कार की चाबी हॉक के पास में थी, जो कि वो तो अब मर चुका है। मौके को देख के अब मार्टी किसी तरह बिना चाबी के कार को स्टार्ट करने का ट्राई करता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता। जिसके बाद में अब दूसरी काउंसलर सभी को कैबिन के अंदर चलने को कहती है क्योंकि यहाँ पर बाहर खतरा है। अब तभी यहाँ पर जायंट आता है और वो जो यहाँ पर इनकी कार थी उसको वो घसीट के लेके चला जाता है। जायंट जानता है कि वो सिर्फ अपनी कार से ही यहाँ से जा सकते हैं, लेकिन वो जायंट किसी भी तरह उन्हें यहाँ से नहीं जाने देना चाहता। अब हम उसी ओल्ड शख्स को देखते हैं जो वो काफी डरा हुआ है। वो कैबिन के पास आता है और वो सभी लोग उसे कैबिन के अंदर ले लेते हैं। वो ओल्ड शख्स इनसे कहता है कि तुम सभी लोगों ने जरूर कुछ किया होगा और यही रीजन है कि वो जायंट तुम सभी को मारना चाहता है। वो ओल्ड शख्स ये भी कहता है कि मैं कई सालों से यहाँ पर रह रहा हूँ, लेकिन उसे इतने गुस्से में आज तक नहीं देखा। अब सीबी उस ओल्ड शख्स को स्केलेटन का सींग दिखाती है जो इनके पास में था। इस सींग को देखने के बाद में अब ये ओल्ड शख्स इन्हें एक स्टोरी सुनाता है। वो कहता है कि इस जंगल में आज से कई साल पहले एक गांव हुआ करता था, जहां पर एक परिवार में एक बच्चे ने जन्म लिया। वो बच्चा दूसरों से काफी अलग था। एक्चुअली वो एक जायंट था। उसके शरीर की वजह से उससे कोई भी दोस्ती नहीं करता था, लेकिन एक दिन उसने एक बैल को फ्रेंड बनाया। उसके जायंट शरीर के साथ में उस बैल का भी शरीर काफी बड़ा था। धीरे धीरे करके गांव के लोगों ने जंगल के सारे पेड़ों को काटना शुरू कर दिया, जिससे वहां के जो जानवर थे वो गायब हो गए। एक दिन जब गांव वाले शिकार करने के लिए जा रहे थे तो उन्हें जंगल में एक बड़ा सा बैल दिखा, जिसे उन्होंने मार दिया। अब जब वो उसे पकाने के लिए अपने गांव लेकर आए, जिसके बाद में जब ये बात उस जायंट को पता चली तो उसने वहां पर सभी लोगों को मार दिया। अब जब ये बात गांव के बाकी लोगों को पता चली कि जायंट ने लोगों की जान ले ली है, तो फिर उसे एक गुफा में बंद करके उसे बम से उड़ा दिया गया। सभी लोगों को लगा कि वो मर चुका है, लेकिन वो एक्चुअली बच गया था और अपने बैल के सींग को ले जाके उसने उसकी कब्र बनाई, जिसे तुम लोग जिस सींग को लाए हो वो उसी बैल का है, जिसकी वजह से वो जायंट तुम सभी को मार देगा। अब ये बात जानने के बाद में जैक उस सींग को उठाता है और कैबिन से बाहर जाने के बाद में उस सींग को जंगल में फेंक देता है। वो सींग को वापस फेंकते हुए कहता है कि ये लो अपना सींग वापस ले लो। अब जब जैक कैबिन की तरफ वापस आता है तो वो जायंट उसी सींग से जैक को मार देता है। हम देखते हैं कि उसके ऊपर गोली फायर करने पर भी कुछ नहीं होता और अब वो जैक की बॉडी को घसीट के लेके यहाँ से चला जाता है। सभी लोग दोबारा कैबिन में छिप जाते हैं।
सभी लोग इस समय काफी डरे हुए हैं और उधर वो जायंट भी इन सभी को मारने के लिए बेचैन है। अब अगला दिन होता है। सीबी के डैड इस जंगल तक पहुंच चुके हैं। जंगल में आने के बाद में वो यहाँ पर कुछ मरे हुए लोगों को देखता है। उसे यहाँ पर एक बड़ा सा फुटप्रिंट भी दिखता है, जिसे देखकर अब ये ऑफिसर हैरान है। ये जान के अब ये ऑफिसर अपने बैकअप के लिए कॉल करता है, लेकिन रेडियो पर दूसरी साइड कोई भी नहीं था। इस तरफ हम दोबारा कैबिन पर देखते हैं, जहां ये सभी लोग यहाँ पर बंद हैं। लेकिन इतने में अब वो जायंट यहाँ पर आके इस कैबिन को तोड़ने लगता है। वो अपने कुल्हाड़ी की मदद से कुछ ही समय में कैबिन में छेद कर देता है और इनमें से रोज नाम की लड़की को पकड़ के वो मार देता है। लेडी काउंसलर अब उसके आंख पर निशाना लगा के फायर करती है। इससे उस जायंट को बस थोड़ा सा तकलीफ होता है, लेकिन अब फिर से वो सभी पर हमला करने वाला है। वो इन्हें मारने के लिए इनकी ओर आगे बढ़ता है, लेकिन अब इतने में यहाँ पर सीबी के डैड आ जाते हैं, जो वो उस जायंट पर स्नाइपर के कुछ शॉट्स मारकर उसे बेहोश कर देता है। वो जानता है कि ये जायंट अभी मरा नहीं है, जिसे इन्हें यहाँ से जल्दी से निकलना होगा। ये सभी लोग अब यहाँ से निकलते हैं, लेकिन इसी दौरान अब यहाँ पर वही ओल्ड शख्स गन लेके आ जाता है और इन पर पॉइंट करते हुए कहता है कि तुम सभी यहाँ से नहीं जा सकते। एक्चुअली अगर ये सभी लोग यहाँ से चले गए तो वो जायंट का राज खुल जाएगा, जिससे उसे मार दिया जाएगा। लेकिन ये शख्स नहीं चाहता है कि वो मारा जाए। अब मार्टी उसकी गन को छीनने का ट्राई करता है, लेकिन इस दौरान अब वो मारा जाता है। गोली की आवाज से जायंट जग जाता है। वो इन पर कुल्हाड़ी फेंकता है, लेकिन बाकी लोग नीचे झुक जाते हैं और अब वो ओल्ड शख्स मारा जाता है। अब ये सभी लोग दौड़कर कार के पास में जाते हैं। कार में बैठने के बाद में सीबी कार को भगाती है और पीछे उसके डैड उस जायंट को रोकने के लिए गन से फायर करते हैं। वो जायंट तेजी से इन्हें मारने के लिए इनका पीछा करता है। सीबी के डैड उस पर फायर करते हैं, लेकिन उसे कुछ भी नहीं होता। अब वो जायंट अचानक से कार के आगे आ जाता है। उससे बचने के चक्कर में इनकी कार पेड़ से टकरा जाती है। ये सभी लोग अब पैदल ही इस जंगल से होते हुए दूसरी ओर भागते हैं। वो सभी लोग अब पास के ब्रिज से होते हुए दूसरी साइड चले जाते हैं। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर बैकअप के लिए और भी पुलिस वाले आ चुके हैं। वो सभी लोग मिलकर जायंट पर गन फायर करते हैं, जिससे कुछ ही समय में वो जायंट अब मारा जाता है। मरते वक्त वो जायंट रोते हुए कुछ कहने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो ब्रिज से गिरकर अब पानी में डूब जाता है। यहाँ पर ये बाकी लोग बच जाते हैं और इसी के साथ में यहीं पर मूवी का एंड होता है। सो गाइज, ये थी 2013 की एक हॉरर फैंटेसी मूवी का एक्सप्लेनेशन। मूवी का नेम है Axe Giant. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ने मूवी के एक्सप्लेनेशन को एंजॉय किया होगा। मूवी का एक्सप्लेनेशन अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, वंदे मातरम।